राम राम भाई सारे भैया, नाम आपका भाई सुंदर दनोदिया और आप देख रहे हैं अपना चैनल Star Sunder News। दोस्तों आसी आ गया हूँ मैं और आसी भाई आप देख सको हो स्टूडियो है यो, और स्टूडियो किसका है जिसने भाई डीजे पर धूम मचा दी थी, एडी मार के नाची मैडम बैठ बलरो में, और भी काफ़ी सारे गाने भाई के हैं। और फिलहाल अभी दो दिन पहले आया है एक श्रीदेवी गाना, तो वो भी बढ़िया चल रहा है। सुभाष फौजी जो कि भाई आज प्यारा सा इंटरव्यू आपको दिखावांगे और बात करांगे। यह गली है भाई देखो, जो काली माई मंदिर है और उसका सारा भाई बाबा पीर का मंदिर है। अगर किसी भाई ने मिलना हो तो आसी में यो एड्रेस बूझ लियो। इब चलांगे ऊपर और ऊपर भाई तक बात करांगे, तो बने रहिए दोस्तों मेरे साथ में। आ जाओ, देखो भीतर आ गए। हाँ यो स्टूडियो है सुभाष फौजी का, और सुभाष फौजी जी यहाँ पे अपनी रिकॉर्डिंग, जितने भी रिकॉर्डिंग गाने करे हैं यहीं पे हैं। तो बात करांगे। यो यो ऑफिस है भाई, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, कैमरामैन तो ही कहूँगा। ओहो ये मिल गए सुभाष फौजी भाई साहब, राम राम, कैसे हो?
राम राम भाई, बहुत बढ़िया बढ़िया, सारे सुनाओ।
ठीक हो? अपने दर्शकों राम राम कर दे एक बारी।
राम राम भाई सारे भैया ने।
तो भाई सुभाष फौजी जो आप देखा कर दे आज अपना चैनल पर बन गए हैं और भाई का प्यारा सा इंटरव्यू करांगे। तो भाई साहब अपने दर्शक देख रहे हैं, पहले तो एक बारी
तेरा फोन तो कई देर पहले आया था, इतनी लेट आया था अभी हैं।
भाई साहब क्या करा थोड़ा हाँ और कितने चले गए थे, फ़ोन कर दिया था भाई, बाकी आड़ा तो बिना बताया है। हाँ तो इस साइड में मैं कहूँगा देखो अपना प्रहलाद फागना जी, कैसे हो भाई साहब?
बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई, राम राम सभी ने देखने वाले ने।
जी आज अपना एक भाई है जो गिल्लिया है, मेरे गांव से ही हैं, प्रदीप यादव।
हाँ।
तो आज वो भाई का इंटरव्यू करेंगे। अगर किसी और भाई ने भी भाई नू लग गया कि मैं सुंदर के चैनल पर जाके इंटरव्यू करूं किसी कलाकार का, तो उसका भी भाई मोस्ट welcome है। अपना जो चैनल है इस पर मोबाइल नंबर है, तो इस पर कॉल करके आप आ जियो। चाहिए भाई अपने कितने तो किसी कला कलाकार का इंटरव्यू करना हो तो कर सको हो। तो ई इंटरव्यू दिखावांगे और प्रदीप यादव है भाई जो भाई का इंटरव्यू करेंगे। तो बने रहिए दोस्तों मेरे साथ में और देखिए प्यारा सा इंटरव्यू।
Star Sunder News देखनी है सारे भाइयों ने प्रदीप यादव की तरफ से हाथ जोड़कर नमस्कार है। श्रोताओं, आज हम आपकी मुलाकात ऐसी शख्सियत से कराने जा रहे हैं जो पिछले 20 साल से हमारी माँ बोली हरियाणवी की को दिन रात प्रचारित कर रहे हैं, प्रसारित कर रहे हैं। हरियाणवी गानों और रागनियों के माध्यम से आप लोगों का भरपूर मनोरंजन कर रहे हैं। और जी आप परिचय के तो मोहताज नहीं है, आप सभी शायद जानते होंगे भाई मास्टर सुभाष फौजी।
सब तो पहले तो स्टार सुंदर जो चैनल को देख रहे हैं सारे भाण भैया ने हाथ जोड़ के सुभाष फौजी की तरफ से राम राम।
और स्वास्थ्य कैसा है सर आपका?
स्वास्थ्य एकदम मस्त है, आपके सामने है बिल्कुल।
अभी आप पिछले 20 साल से हमारे कल्चर को बढ़ावा दे रहे हो, दिन रात प्रोत्साहन दे रहे हो, जो भी टाइम निकालते हो, इससे आपको मतलब जो मुकाम हासिल हुआ है उससे आप कितने खुश हो?
पूरी खुशी है, जितना पब्लिक का जो प्यार मिल रहा है, आशीर्वाद मिल रहा है, उससे बहुत खुशी है और माता रानी की कृपा यूं बनी रहे बस।
तो आज मैं आपसे पूछना चाहूँगा श्रीमान जी, आपके करियर की शुरुआत, शुरुआती दिनों में आप जब तो ट्रैक लाइन पे शायद बहुत कम लोग गाते थे, आप और वहाँ से करमवीर फौजी शायद जहाँ तक मेरी नॉलेज है, ये दो ही आदमी थे जो इस ट्रैक लाइन को लेके आए थे। तो आपने जो शुरुआती दौर में जब काम करना शुरू कराया तो कहाँ से काम करवाते थे, कहाँ म्यूजिक तैयार करवाते थे आप?
म्यूजिक अपना होता था सोनू दुगेसर जो पहले ऐलनाबाद में थे, आजकल सरसा में है, तो उनके वहाँ से सारी रिकॉर्डिंग्स वगैरह वहाँ वहीं होती थी।
अच्छा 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 अच्छा। ये बहाल फिलहाल में आपका कोई नया गाना जो आया है मार्केट में, उसके बारे में थोड़ा बहुत बताइए।
हाल में ही अपना सुभाष फौजी ऑफिशियल चैनल है अपना खुद का। और
रोकता हूँ यहीं पर, पर सारे श्रोताओं का हाथ जोड़कर एक रिक्वेस्ट है भाई, अपने सुभाष फौजी ऑफिशियल पेज ने आप लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो, क्योंकि इनको मासे जी को हरियाणा का गुरदास मान कहेंगे तो कोई अतिशयोक्ति नहीं है। जड़ा तक मैंने सुना है, जहाँ तक मैंने सुना है हरियाणवी कल्चर को, मैंने आज तक इनके मुंह से एक भी वल्गर सॉन्ग यानी अभद्र भाषा में जिस गीत में या गाने में वो है वो मैंने नहीं सुना है। तो सही सभ्य सांस्कृतिक और हमारे कल्चर, हमारी संस्कृति से जुड़े हुए गाने सुनने के लिए, उनको जानने के लिए आप इस चैनल को सुभाष फौजी ऑफिशियल को सब्सक्राइब जरूर करें। आगे
धन्यवाद, आपने इतना जो मान दे रहे हैं। तो वैसे नाम बहुत बड़ा ले दिया गुरदास मान, वो तो हमारे बहुत आदरणीय हैं और उनका सम्मान है हमारे दिलों में, तो उनके बराबर तो नहीं है लेकिन सीख है उनकी, थोड़ा सा उसी पटड़ी पे चलने की कोशिश है।
जैसे आप कह रहे हो कि भी ज़्यादा गलत नाम ले दिया, नहीं मासे जी, ऐसा है एज ए मॉडल कि एज
नहीं, गलत नाम नहीं ले दिया, उनके बराबर जो उनके बराबर तो देखो वो तो एक बाबा है।
हरियाणवी कल्चर का हम तो कह ही सकते हैं, वो तो वो हैं, लेकिन as a model as a singer शायद इस एज में आपने मिलेगा जो पूरी तरह फिट हो।
पूरी तरह फिट हो। आज के यूथ में तो इतनी वो है, जिम वगैरह करते हैं जो ये नए मॉडल आ रहे हैं और उनको टक्कर दे रहे हैं मास्टर जी हर मुकाम में। आज तक मैंने इनका कोई नहीं, किसी, किसी गाने को हम ये नहीं कह सकते पूरी तरह फैल है या किसी को बजो बाजा, हर तीसरा गाना डीजे पर एक टाइम था मास्टर सुभाष फौजी और प्रहलाद फागना। यहाँ जी आप प्रहलाद के बारे में बताइए, आपसे उनकी कब मुलाकात हुई, कब आपने साथ काम सुना, करना शुरू किया?
2007 में अपना गाना आया था बागड़ की छोरी गोरी गोरी, वो अच्छा चला था। पहला गाना ऐसा था जो अपना जो मार्केट में पकड़ करी थी जिसने, उस वैसे काम तो पहले से भी कर रहे थे, लेकिन 2007 में जो ये बागड़ की छोरी गोरी गोरी गाना जब आया तो इसने जब मार्केट में भाई यूँ दिख पता लगा कि भाई सुभाष फौजी भी कोई सिंगर आया है।
हम्म।
तो उसके बाद फिर प्रहलाद ने ढूंढा मेरे को, तो प्रहलाद भी यहीं हांसी से ही बिलोंग करता है, थोड़े ही दूर गांव है ढाणीपाल, और मेरा भी ढाणा खुर्द गांव है।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो शहर एक ही था, यहीं आना जाना था। भाटिया टेलर के जिन्होंने वो गाना लिखा था जेल कराओगी छोरी जेल कराओगी, उनकी शॉप के ऊपर मुलाकात हुई, और जब मुलाकात हुई तो उसके बाद फिर अलग नहीं हुए।
अच्छा, साथ ही काम कर रहे हैं लंबे टाइम से। अभी फ़िलहाल मासी जी के लड़के हैं अपने पारस आर के क्रू के नाम से चैनल, इनका आर के क्रू के नाम से सॉरी स्टूडियो है, और अपना पारस भी बहुत अच्छा म्यूजिक बना, बनाता है। और जो ट्रेंडिंग में गाना चलता है हरियाणा का, हर तीसरा गाना, दूसरा नहीं तो तीसरा गाना आपको बी पारस के नाम से मिलेगा। वो तो आपने मासी जी लड़के को इस फील्ड में उतारने की कोशिश आपने ज़्यादा करी या लड़का कोई खुद रुचि थी?
मैं तो पहली बार तो मना कराया था उसको, <laughs> उसके बाद फिर उसने घर वालों को बताया तो घर वालों की दबाव था थोड़ा। फिर मैंने भी सोचा कि भाई मैं, मेरा इतनी लगन थी तो इसका अगर लगन है तो सीख ले।
हाँ तो काम करने दिया जाए।
उसकी खुद की रुचि थी सीखने की, तो उसको सिखाया मैंने।
अच्छा, अब बात करते हैं मास्टर जी आपसे, जैसे हमारा कल्चर में, हमारी संस्कृति में शब्दों की कोई कमी नहीं है। हम एक चीज़ के लिए लगभग दस नाम इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी।
आजकल के जो लेखक हैं, जो राइटर हैं, उनको आप कहाँ तक उचित मान रहे हो? जैसे बहुत से शब्द ऐसे आते हैं जो हम परिवार में बैठ करके कहीं पड़ोस में बाज रहे हो तो सुनना हमारे कानों के लिए हम सुन नहीं सकते और अच्छा नहीं लगता। तो आपका इस बारे में क्या कहना है लेखकों के प्रति, आपको क्या कहना चाहोगे?
देखो, लेखक जो है, जो कोई भी कलाकार है, वो वह चीज़ लिखा है जो पब्लिक को पसंद आवे।
अच्छा।
तो इसमें हम लेखक को तो बुरा कह नहीं सकते, चाहे कोई भी लेखक है उसमें, चाहे वो नए हैं चाहे पुराने हैं, सबने सब कुछ लिखा है, लेकिन कुछ ने थोड़ा सा आड़ में लिखा है, शब्दों को घुमा फिरा के, और कुछ ने सीधा लिख दिया।
हाँ हाँ जी,
लेकिन पब्लिक अगर उसको एक्सेप्ट कर रही है, डीजे पे बज रहा है सरेआम, कोई मना नहीं कर रहा, तो उसको हम क्यों गलत करेंगे।
चलो मासी जी का ऐसा विचार है जो पब्लिक को मनोरंजन के लिए गाने बनते हैं, जैसा पब्लिक चाहे वैसा लिख सकते हैं और गा सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, जो मनोरंजन है वो मनोरंजन के लिए ही है, उसको ज़्यादा अपने दिल पे मत लो।
दिल पे नहीं ले रहे मैं तो ये पूछ रहा, फिर आपने क्यों नहीं गा आज तक एक भी?
नहीं वैसे तो ये भी वो चाहे हमारे जो गाने हैं वो भी एक भाई लड़का लड़की के प्यार प्रेम के ही होते हैं गाने तो, बाकी कुछ एक जो संस्कृति से जुड़े गाने हैं वो अलग हैं। तो गाने तो घुमा फिरा के बात उड़े
गाने तो वो प्यार प्रेम पर ही होते हैं, लेकिन ये जो शब्द है एक है पटोला, इस शब्द को आप कहाँ तक उचित मान रहे हो?
नहीं, पटोला कोई गलत शब्द नहीं है, मैं तो नहीं मानता इसको गलत।
तो अब मासे जी के दो सॉन्ग पीछे जो आए हैं एक बार आप सुनाइए भी, जो भी सॉन्ग आपके दो आए हैं हमारे श्रोताओं को, ऑडियंस को सुनाइए।
उसमें इनके कॉपीराइट आ जाएगा चैनल पे।
ना ना मुझे यहाँ सुना दो ऐसे चला के एक बार।
हाँ यहाँ पे फिर वो उनको काटना पड़ेगा।
अच्छा
हाँ वो इस पे कॉपीराइट में आ जाएगा दिक्कत।
अच्छा दीजिए
हाँ वैसे सुना देंगे। अब वो सुभाष फौजी ऑफिशियल पे एक सामाजिक सॉन्ग हमने डाला था जो जो एक समाज के लिए बहुत ही एक शिक्षा का विषय है, और मैं कहता हूँ युवा साथियों के लिए खासकर बहुत ही एक काम की चीज़ है वो।
खासकर
साल बीत गए कई साल त मन खुल के नहीं देखा, बेअसर हो गई चाबी हिल के डुल के नहीं देखा। मैं फुटे करमायाला सू, मैं फुटे करमायाला सू रे भरा पड़ा जरका। मैं ताला बोल रहा सू बदमाशा के घर का, मैं ताला बोल रहा सू बदमाशा के घर का, हो बदमाशा के घर का।
आप सुनिए,
केपी भाई ने लिखा है ये और बहुत ही अच्छा लिखा है, और बिनु गौड़ ने और मैंने दोनों ने मिलकर गाया, बी पारस ने म्यूजिक दिया है, और अपने सुभाष फौजी ऑफिशियल चैनल पे है।
आप दोनों ने गाया। हम्म
हर्ष शिकारा भाई, नवीन नारू भाई, प्रहलाद फागना भाई, ये सारे बड़े बड़े स्टार कास्ट, जेडी बल्लू, बहुत सारे अच्छे अच्छे स्टार कास्ट इसमें वीडियो में है। और कुमार नसीम ने बहुत अच्छी डायरेक्शन करी है। परमिल ढिल्लो के जो वीडियोग्राफी है वो भी बहुत लाजवाब रही है।
अच्छा, जैसे ये पच्छे सी गाना था लट्टू,
गुस्से में तू और भी निखर जासे रे, गुस्से में तू और भी निखर जासे, सारा प्यार तेरी आँखों में उतर जासे, तू तो जनी जनी पे लट्टू होया रस गाल में।
तो ये थे अपने मासे सुभाष फौजी जी और इनका स्टूडियो है हांसी में आर के क्रू के नाम से। बहुत अच्छा म्यूजिक बनाता है पारस और बहुत ही अच्छे गाने गाए जाते हैं मासे जी के द्वारा। आज तक हमने हमारे ज़िंदगी में दोबारा से फिर रिपीट कर रहे हैं इनके मुंह से मैंने कहीं गल-, कभी कोई गलत गाना जिसको मैं रोक टोक सकूँ ऐसा मैंने तो सुना नहीं। आपको कैसा लगा इंटरव्यू, इनसे, इनसे मुलाकात होती रहेगी हमारी आगे भी। आप चैनल में कमेंट करें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट करके बताएं आपको मासे जी से मुलाकात कैसी लगी। सारे भाइयों ने राम राम।
राम।
और आपने अपने कीमती समय में से समय निकाल के हमें जो समय दिया उसके लिए मासे जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद जी, धन्यवाद।